नई सुभा आडियो कॉलम सर्विस में खुशाम दीद रोजनामा जंग से कॉलम पेश है बाजी पलटने वाली है कॉलम निगार है सोहेल वराइच और आवाज है हानिया मुबीन की अगर आप नई सुभा की आडियो लाइबरेरी से मुस्तफीद होना चाहते हैं या हमारे साथ वालंटिया करना चाहते हैं तो विजिट कीजिए हमारी वेब साइट www.naysubah.org मुल्की और गैर मुल्की हालात के तेवर से ये नहीं लगता के बाजी पलटने वाली है बाज लोगों का ख्याल है कि सैनिट इलेक्शन में गेर मतवक्का काम्याबी मिल जाएगी हकूमत हार जाएगी और यू तहरी के अदम एतिमाद की राह हमवार हो जाएगी बजाहिर ऐसा होता नजर नहीं आता ना मुल्की फिजा इस तरह की बाजी पलटने को तयार है और ना ही पसे पड़दा इस तरह से बाजी पलटने के कोई आसार है आज आकर कुछ वोटों की इधर से उधर उड़ान पर मिर्च मसाले वाली कहानिया बनेंगी और बस वैसे भी उपर और नीचे की सोच में फर्क है उपर सब कुछ ओके है और समझा जा रहा है कि हमारे और हकूमत के फाइदे और नुकसान एक है हमारी आपस की लड़ाई हुई तो दोनों को काबले तलाफी नुकसान पहुँचेगा हकूमत को कम नुकसान होगा और हमें इसका ज्यादा नुकसान होगा नीचे की सोच ये है कि हकूमत की गलतियां हकूमत के खाते में पढ़नी चाहिए और अगर हकूमत कारकरदगी दिखाने में नाकाम है तो इसका कवर अब बंद कर देना चाहिए नीचे और उपर के दर्मियान मुबाहिस के बाद अब अन्दाजा ये है कि मामला गेर जानिबदारी की तरफ बढ़ रहा है मगर इस गेर जानिबदारी में भी हकूमत की जानिबदारी पिन्हा है क्योंकि गेर जानिबदारी के बावजूद इसे निकालना नहीं है इसके पांच साल पूरे करवाने है ना इसे निकालने की साज़िश करनी है और ना ही इसे निकालने की कोशिश में मदद करनी है गोया हकूमत को हर सूरत में चलाना है तबदीली अलबता सिर्फ इस बात की है कि हर सियासी खिल में हकूमत के साथ जुड़कर खड़े होने की पालिसी जारी नहीं रखनी बलके सियासत से थोड़ा सा हट कर रहना है दिल्चस बात ये है कि गेर जनिबदारी की तजवीज नीचे से उपर गई है नीचे वालों को माशरती दबाव महसूस हो रहा था और इन्हें यू लग रहा था कि इन्हें इन नाकर्दा गलतियों कभी जिमेदार ठहराया जा रहा है जिन में इनका कोई करदार नहीं होता और फिर इन्हें ये भी गिला है कि वजीर आला पंजाब और वजीर आला खेबर पक्तून फुआ तब्दील करने के हवाले से इनकी तजावीज को दरखूरे एतना नहीं समझा गया वो इस पर भी शिक्वा किना रहते हैं कि वजीर आला सेक्रिटेरियेट में तब्दीलियों के हवाले से इनकी तजावीज को नहीं माना गया यही वो सूरते हाल थी जिसमें नीचे वाले हर मीटिंग में ये जोर डालते रहे कि हमें हकूमत से थोड़ा सा फासला पैदा करना चाहिए बिला आखिर इनकी सुनी गई और अब यही सुनाया जा रहा है कि उपर नीचे सब गैर जानिदार हो गए है बाजी बलटने का जब मौसम आएगा तो इसके असार पैदा होंगे हालात के तेवे बदलेंगे पाकिस्तान तहरीक इनसाफ के अंदर से बगावत पैदा होना हकूमत जाने की पहली अलामत होगी बाजी जब भी बलटती है मतबादल इनतजामात की पहले से तयाया शुरू हो चुकी होती है अब भी जब आपको मतबादल इंतिजामात और मतबादल नाम के बारे में सुनगन मिले उस वक्त पसे पर्दा हकूमत के जाने की तैयारियां हो रही होंगी फिलहल ना बाजी पल्टेगी ना हकूमत जाएगी मगर हकूमत का उरूच खतम हो चुका है और अब ये जावाल के जानिब गामजन है पहले अठाई साल में हकूमतें अपने अगले अठाई साल की बन्याद रखती है मनसूबे बनाती है और फिर आखरी अठाई साल इन मनसूबों की तकमील का फल खाती है मजूदा हकूमत ने ऐसी कोई मनसूबाबंदी नहीं की पाकिस्तान के हुक्मरान हो या इनके बत्तरीन मुखालिफ सब को इल्म है कि 5 साल बाद भी पाकिस्तान माशी तोर पर वहीं खड़ा होगा जहां आज खड़ा है इस हागदार तो अपने दोर में ये खुआप दिखाया करते थे कि पाकिस्तान आइंदा चन्द बर्सों में दुनिया की 20 वी बड़ी और उभरती हुई माशी ताकतों के साथ खड़ा होगा अब सूरत हाल ये है कि हम भारत और बंगला देश दोनों से माशी तोर पर कहीं पीछे रह गए हैं माशी नमू में दोनों मुमालिक हम से कहीं आगे निकल गए हैं पाकिस्तान को बरामदात के हवाले से जी एस पी की जो सहूलत मिली हुई है इस पर भी कई एतराजात उठ रहे हैं FATF की बहुत सी शराइत पूरी करने के बावजूद हमें इस से छुटकारा नहीं मिल रहा कर्जों की अदाईगी के लिए हमें मजीद कर्जे लेने पड़ रहे हैं और यूं हम M.I.F. के शिकंजे में मजीद फस्ते जा रहे हैं माशी सूरते हाल के हवाले से उपर से नीचे तक सब इस खुशफैमी से निकल आए हैं कि हम आदादों शुमार के चक्कर दे कर माशी कुवत बन सकते हैं और तो और हकूमट टेक्स कलेक्शन में भी अपनी कारकरदेगी दिखाने में नाकाम रही है सियासी हवाले से P.D.M. फिलहाल मीटिंगों और सला मश्वरे तक मैदूद है लेकिन जाहिर है इसने भी जल्द बदेर मुताहरिक होना ही है P.D.M. ने लाजमन पहले मरहले में अपनी गलतियों पर गौर किया होगा और अब ऐसी हिकमत अमली तश्कील देगी जो कारगर साबित हो P.D.M. के लिए पहला बड़ा चैलेंच लांग मार्च होगा लांग मार्च में चारो सूबह से लोगों को इसलामबाद लाना और फिर इनका एक बड़ा जल्सा करना एक मुश्किल टास्क है और अगर इस मार्च ने धर्णे का फैसला किया तो फिर इस के लिए वसी इंतिजामात करना पड़ेंगे ज्यादा उमीद यही है के लांग मार्च को धर्णे में तबदील नहीं किया जाएगा बलके इसे लांग मार्च तक ही मैदूद रखा जाएगा पीटी आई हकूमत के लिए सैनिट इलेक्शन के बाद सबसे बड़ा चैलेंज ये होगा के अगले अठाई साल में वो अवाम के साथ क्या बेचेगी सुना गया है के पसे परदा पंजाब में हेल्थ कार्ट की तैयारियां जारी है और कहा जा रहा है के अगले इलेक्शन जीतने के लिए पंजाब के हर फर्द को हेल्थ कार्ट दिया जाएगा दूसरी तरफ बहुत से बियोरकेट्स इस प्रोग्राम के मुखालिब भी है वो समझते हैं कि महकमे सेहत पहले से ही एक बड़े बजट के साथ काम कर रहा है जिसके हस्पताल, डॉक्टर और डिस्पेंसरियां हर जगा अवाम की खित्मत कर रही है ऐसे में हेल्थ कार्ड एक इज़ाफी बोज़ होगा चुनाचा हेल्थ कार्ड के इज़ाफी बजट के लिए बहुत से तरक्याती मलसूबों की कटोती करना पड़ेगी दूसरी तरफ हेल्थ कार्ड के हामियों का कहना है कि हेल्थ कार्ड गेम चेंजर होगा जिसे हेल्थ कार्ड मिलेगा वो PTI के गुन गाएगा सैनिट इलेक्शन में वोटो के उतार चड़ाओ के बाद अगली सियासत चुरू होगी जाहिर है ओपोजीशन की कोशिश होगी कि हकूमत को या तो उतार दिया जाए या कमजोर किया जाए जबके हकूमत को ऐसी हिकमत अमली बनानी है कि एक तो वो अपनी मुद्द पूरी करे दूसरा अगले इलेक्शन के लिए अपने पहरे और अपनी गेम तयार करे फिलहाल PTI की कारकरदगी ऐसी नहीं कि वो अगले 18 साल लोगों को मुतमईन रख सके अगले इलेक्शन के हवाले से उमीदे बांधना बहुत दूर की कोड़ी लाने के मुतरादिव दिखाई देता है PTI को इस साल सियासी धशके लगेंगे बाजी बेशक ना पल्टे कला बाजियां ज़रूर लगेंगे ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए